पैंतीस टुकड़े पैंतीस टुकड़े एक इंसान के एक हैवान के द्वारा। वो हैवान जो इंसान की पोशाक पहने हुए है, इस हैवान का नाम है आफ्ताब। पूरा नाम aftab ameem poonawalla. एक एक टुकड़ा बयान कर रहा है इस दरिंदगी को जो प्यार पे आपका विश्वास उठा सकता है। इस रूह कांपने वाले मामले में जो दिल्ली में हुआ, उसमें अट्ठाईस साल का आफ्ताब, उसने अपनी गर्लफ्रेंड shraddha walker जो 26 साल की थी, उसको पहले strangle किया और उसके बाद उसके टुकड़े किसी जंगल में फैलाता गया कई दिनों तक। पर उसने ऐसा क्यों किया? क्या रिश्ता था इन दोनों का? पुलिस को ये सब कुछ कैसे पता चला? अगर आप जानेंगे तो हैरान हो जाएंगे। कांपो मत, जागरूक रहो कि ऐसा भी हो सकता है। आगे सुनो। 26 साल की shraddha 28 साल के aftab से मिलती है मुंबई में, जहां वो एक एमएनसी में जॉब कर रही होती है। वहां एक dating app के जरिए aftab को मिलती है, के साथ लिव इन में रहना शुरू कर देती है। इस रिश्ते को अप्रूवल नहीं मिलता shraddha के पिता विकास मदान वालकर के द्वारा, तो वो दोनों लिव इन में रहने के लिए दिल्ली आ जाते हैं। दिल्ली में महरौली में एक फ्लैट रेंट पे लेते हैं और वहां रहने लगते हैं। दिल्ली में यहाँ shraddha एक कॉल सेंटर में जॉब करना शुरू कर देती है। पर कुछ दिन बीत जाते हैं, कुछ समय बीत जाता है, तो shraddha बोलती है पर बहुत टाइम हो गया यार, लिव इन में रहते हुए आप शादी कर लेते हैं। पर आफ्ताब को प्यार नहीं था, वो शादी नहीं करना चाहता था, वो बस लिव इन में रहना चाहता था। आफ्ताब बेचारा आफ्ताब, लिबरल आफ्ताब, नए ख्यालातों, मॉडर्न ख्यालातों से इन्फ्लुएंस्ड आफ्ताब, नई मूवीज, नए ओटीटी के कंटेंट से इन्फ्लुएंस आफ्ताब बस लिव इन में रहना चाहता था। और इसलिए उनके झगड़े होते गए, उनकी लड़ाइयां होती गई। और ऐसे ही एक झगड़े के दौरान आफ्ताब ने उसको strangle किया और उसके बाद उसको मौत के घाट ही नहीं उतारा, उसके 35 टुकड़े करे। एक रेफ्रिजरेटर ऑर्डर किया, उसमें वो टुकड़े रखे और उसके बाद महरौली के जंगल में एक एक दिन करके वो टुकड़े फैलाता गया। वो टुकड़े वो 18 दिन तक रात को 2 बजे उस महरौली के जंगल में फैलाता रहा। ये 6 महीने पहले की वारदात है जब ये हुई। उसके बाद बड़े आराम से किसी को इंतलाह किए बिना आफ्ताब ने उस रेंट वाले फ्लैट को छोड़ दिया, वहां ताला लग गया। Aftab thought that I have done a great mastermind move, I am a great criminal. पर कुछ टाइम तक, जब 2 महीने तक shraddha का फोन स्विच ऑफ जा रहा था, तो उसके दोस्तों ने shraddha के ब्रदर को ये तलाह करी कि भाई कुछ गड़बड़ है, shraddha अपना फोन नहीं उठा रही, उसका फोन स्विच ऑफ जा रहा है। उसके बाद जब उसके ब्रदर ने shraddha के अपने पिताजी को बताया तो विकास मदान वॉलकर दिल्ली आए। वो जब इनके फ्लैट पे गए तो वहां उन्होंने ताला देखा और ताला देख के वो महरौली पुलिस स्टेशन में गए और वहां इस चीज की कंप्लेंट करी, किडनैपिंग की कंप्लेंट करी। उन्होंने बताया कि shraddha ने उनको यह भी बोला था कि आफ्ताब उनको पीटने लगा है। और उसके बाद हुई छानबीन शुरू। महरौली पुलिस ने एकाएक गिरफ्तार किया आफ्ताब को। कॉल रिकॉर्ड्स के थ्रू ढूंढ निकाली उसकी लोकेशन, कॉमन फ्रेंड्स के थ्रू आफ्ताब का पता चला और उसको अरेस्ट किया गया। उसको अरेस्ट करने के बाद दिल तो तब दहल गया, रूह तो तब कांप गई हर एक इंसान जो पुलिस स्टेशन में था, जब यह पता चला कि आफ्ताब ने shraddha को कहीं का ना छोड़ा, एक एक टुकड़ा फैला दिया, एक दरिंदगी का ऐसा कारनामा दिखा दिया जिससे हम सब की रूह कांप रही है। अभी तक जब मैं ये बोल रहा हूं तो मुझे बिलीव ही नहीं हो रहा कि एक इंसान दूसरे इंसान के साथ ऐसा कर सकता है। इतनी बड़ी हैवानियत हमारे आसपास ऐसे भी लोग होते हैं। इन्वेस्टिगेशन के बाद ये टुकड़े भी जंगल से मिले और साथ में जिस नाइफ से ये काम हुआ था, बिकॉज aftab सुनने में ये आ रहा है कि ट्रेन शेफ थे, पर उस नाइफ का भी अभी पता नहीं चला जिस नाइफ से कारनामा हुआ। इस दिल को दहला देने वाले मामले में मैं बस इतना कहूंगा कि पागल मत बनो, बेवकूफ मत बनो, जवानी के जोश में बावले मत हो जाओ। Fall in love but don't die in love like a fool. Movies देखो, सीरीज देखो, इमोशंस फील करो, बट बेवकूफ तो मत बनो। ये dating ऐप्स, ये ऑनलाइन खिचड़ियां, ये जो पकाने में सब लोग लगे हुए हैं, इसकी फ्लिप साइड को समझो। रियल वर्ल्ड में रियल रिलेशनशिप ढूंढो और ऑनलाइन वर्ल्ड से भी आप किसी से मिलते हो तो रियल वर्ल्ड में उसको टेस्ट तो करो, एक दूसरे को कुछ टाइम तो दो समझने के लिए, जानने के लिए। ये, ये उतावलापन क्यों? जहाँ आजकल एजुकेशन के बाद अपने ख्यालातों में लोग जो अपने आप को लिबरल समझने लगते हैं, उनसे मैं पूछना चाहूंगा कि असली लिबरल माइंडसेट है क्या? Please please share this video with all the youth who you know, who's in your contact. Let them understand life is beautiful, but with one move, one single move, it can be really disruptive. I hope Aftab को सख्त से सख्त, कड़ी से कड़ी सजा मिले। मैं हूं आकाश, आप देख रहे हैं peepoye, और अब यहां कुछ नहीं छुपेगा।